सो फ्रेंड्स, एक न्यूज़ वायरल हो रही है जिसमें यह बताया जा रहा है कि Airforce के एग्ज़ाम जो कि 12 जुलाई 2021 से 18 जुलाई 2021 के बीच होने वाले हैं वो Postpone हो गए हैं। वो एग्ज़ाम कब होने वाले हैं, क्या ये बात सही है? सो इस वीडियो में सारी बात कवर करने वाले हैं। सो वीडियो इंपॉर्टेंट है, वीडियो अंत तक जरूर देखना। चैनल को सब्सक्राइब कर लें जिससे आने वाली ऐसे ही अपडेट अपने चैनल पर लाता रहता हूँ। सो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। सो वीडियो को करते हैं स्टार्ट। सो फ्रेंड्स, मैं हूं मयंक और आप सबका अपने YouTube channel genuine Mayank पे आप सबका हार्दिक स्वागत करता हूं। सो वायरल जो न्यूज़ वायरल हो रही है उसकी सच्चाई जानने के लिए चलते हैं न्यूज़ की स्क्रीन पे। सो चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड पे। सो फ्रेंड्स, हम आ गए हैं जो न्यूज़ वायरल हो रही है उसकी स्क्रीन पे। सो इसमें आप लोग देख सकते हैं, मैं इसको थोड़ा सा जूम आउट करता हूँ। आप लोग ये देख सकते हैं, यहाँ पे लिखा है डियर सर या ma'am, with reference to earlier communication for CBT requirement dated from 9 July 2021 to 19 July 2021, the same exam dates are revised extended due to COVID-19 Delta plus variant in COVID cases and restrictions imposed by various state government। यानी कि इसमें कहा जा रहा है कि आपके जो एग्ज़ाम 9 जुलाई से लेके 19 जुलाई के बीच में CBT fix थी, डेट उनकी शेड्यूल थी, तो वो एक्सटेंड कर दी गई हैं ड्यू टू कोविड-19। जो कोविड-19 का डेल्टा वेरिएंट आया है, स्टेट जो मतलब कि गवर्नमेंट, जो स्टेट की गवर्नमेंट है उन्होंने रिस्ट्रिक्शंस लगा दी हैं कि हमारे यहाँ एग्ज़ाम्स नहीं होंगे। सो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि अभी तक फाइनली जो ऑफिशियली वेबसाइट है उस पर वहाँ पे कोई भी अपडेट ऐसी नहीं आई है। ये कोई किसी फालतू के तत्वों की शरारतें हैं जो कोई भी टाइप कर सकता है ऐसा। तो जब तक कोई ऑफिशियली अपडेट नहीं आती तब तक आप इस पर विश्वास न करें, अपनी तैयारी रखें। जो सिर्फ 15 ही दिन बचे हैं एग्ज़ाम आने के, अगर एग्ज़ाम नहीं होंगे तो भी कोई नुकसान नहीं होगा, आप तैयारी करते रहें। और बात करते हैं डेल्टा प्लस वेरिएंट की, तो डेल्टा प्लस वेरिएंट अभी इतना ज़्यादा सक्रिय नहीं हुआ है। हाँ, हालांकि सक्रिय हो रहा है बट अभी इतना ज़्यादा खतरनाक नहीं हुआ है जिसकी वजह से एग्ज़ाम्स कैंसिल कर दिए जाएँ। कोविड-19 स्प्रेड अगर तीसरी वेव आती है तो ही एक्सटेंड होगा। फिलहाल अभी तक कोई वेबसाइट पे अपडेट नहीं आई है। सो ऐसी को अगर कोई अपडेट आएगी तो मैं अपने चैनल पे वीडियो के माध्यम से आप तक पहुंचा दूंगा। तो वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब कर लें जिससे आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। सो आज के वीडियो में इतना ही रखते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए जय हिंद।